दिल का धड़कना यही चाहत है, नींद न आना यही चाहत है, चाहत न होती कुछ भी न होता। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और कई दिनों के बाद हम आपके सामने आए हैं आज के क्लास को लेकर। आज हम आपको जो प्रश्न कराने वाले हैं ये रेलवे ग्रुप डी में जो संभावित प्रश्न आ सकते हैं उसको मैंने, चूँकि अलग-अलग चैप्टर के सारे प्रश्न होंगे तो उसको मैं करवा रहा हूँ। बने रहिएगा इस वीडियो में। पहला सवाल अपने सामने और बड़ा खूबसूरत प्रश्न है। देखिए सवाल है कि तेरह माइनस, बड़ी ब्रैकेट लगा हुआ है सात माइनस, मझली ब्रैकेट छः माइनस, अब छोटी ब्रैकेट फाइव माइनस, अब यह बार ब्रैकेट है चार माइनस तीन, तो अब इसका मान ज्ञात करने के लिए कहा है। ज़रा ध्यान दीजिएगा, मैंने पहले भी आपको बताया है कि बोडमास आपको आना चाहिए, B O D M A S. BODMAS में आप जानते होंगे ये ब्रैकेट, ये ऑफ मतलब का, डिवाइड मतलब भाग, मल्टीप्लाई मतलब गुना, ऐड मतलब जोड़, सब्ट्रैक्ट मतलब घटाओ। जो चिन्ह आपको दिख रहा है वैसे ही काम होता है। सबसे पहले ब्रैकेट का काम होता है। ब्रैकेट में ना दोस्तों सबसे पहले जो बार ब्रैकेट होता है अंदर में उसका काम होता है शुरू। अब ये देख लीजिए, ये माइनस बाहर में है, ये चार माइनस में नहीं है, चार है प्लस में, माइनस तीन है, ये बार ब्रैकेट के अंदर है, तो चार में से तीन घट जाएगा, एक निकल के आएगा। इन दोनों में से क्या निकल के आएगा, एक। उ एक आएगा बाहर में माइनस के साथ, तो माइनस एक हो जाएगा। अब माइनस एक ये हो जाएगा कितना, यहाँ के माइनस एक, तो माइनस एक का पांच कितना हो जाएगा, सीधा चार। चार आके यहाँ घटेगा, माइनस चार घटेगा, चार में से छह घटेगा, तो अब हो जाएगा ये दो, ये दो जाके अब माइनस दो हो जाएगा, समझे कि नहीं। तो ये सात में से दो घटेगा तो कितना हो जाएगा, पांच। अभी पांच जो आएगा ये माइनस में पांच हो जाएगा, तो तेरह में से पांच जाएगा तो आपका आंसर कौन हो जाएगा, आठ, ऑप्शन सी आपका आंसर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, बड़ा अच्छा सा सवाल है आपके सामने में। देखिए ये प्रश्न है आपके सामने, सवाल क्या कहता है देखिए, बत्तीस बटा दो सौ तैतालीस, इसका पावर है माइनस चार बटा पाँच, इसका मान क्या होगा। दोस्तों जब कभी भी पावर में माइनस का चिन्ह लगा हुआ हो, पावर में माइनस का चिन्ह लगा हुआ हो तो बेस को पलट दीजिए, और जब बेस को पलट दीजिएगा तो पावर का चिन्ह बदल जाता है। बेस को पलटिएगा यानी कि आप 243 ऊपर लिख दीजिए, नीचे में 32 लिख दीजिए, और इसका पावर कितना आ जाएगा, सीधा चार बटा पाँच हो जाएगा। पहले था माइनस चार बटा पाँच, अब सीधा चार बटा पाँच हो जाएगा, चिन्ह चेंज हो गया, माइनस वाला प्लस हो गया।
दो सौ तैतालीस बट्टा बत्तीस, तीन के पावर पाँच होता है दो सौ तैतालीस और दो के पावर पाँच होता है बत्तीस, मतलब इसको हम इतना लिख सकते हैं, तीन के पावर पाँच और दो के पावर पाँच करके। और इस पूरे का पावर कितना दिया हुआ है, चार बटा पाँच। याद रहे किसी भी संख्या के पावर पर पावर हो, ब्रैकेट हो तो पावर में पावर गुना होता है, तो पाँच से गुना होगा चार बटा पाँच में, तो पाँच से पाँच कट जाएगा। अब हुआ ये तीन बट्टा दो के पावर बचा केवल चार, यानी तीन का पावर चार होता है इक्यासी और दो का पावर चार होता है सोलह, इक्यासी बटा सोलह, इक्यासी बटा सोलह आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। देखिए जरा अगले सवाल को, अगला सवाल क्या कहता है, प्रश्न कहता है तीसरा, देखिए कहता है कि रौनक के वेतन में 10% की कमी कर दी गई, इस कमी किए गए वेतन में 10% वृद्धि कर देने पर रौनक को कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि हुई। 10% के कमी किया गया उसके वेतन में और कमी करने के बाद फिर 10% की वृद्धि कर दिया गया है, तो सवाल कहता है कि रौनक के वेतन में क्या कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि हुआ। याद रहे किसी भी वस्तु पर या किसी भी चीज पर लगातार दो बार घटना घट जाएगा तो ए बी फार्मूला लगा देना है। ए बी फार्मूला होता है क्या, x plus y minus sorry x plus y plus x y बट्टा सौ, ये प्रतिशत में इसको कहेंगे। याद रहे वृद्धि रहेगा तो प्लस देना है, वृद्धि तो प्लस, और कमी अगर आता है, कमी अगर आता है, कमी तो माइनस देना है। सुनिएगा, पहले 10% कमी किया गया तो माइनस दस लिखेंगे, फिर 10% वृद्धि किया गया तो प्लस दस यानी y के जगह। A B formula x plus y plus x y बटा सौ करिए, चाहे a plus b plus a b बटा सौ लिखते हैं, एक्स वाई ये दो गो जो वैल्यू है उसी को दर्शाता है। अब इन दोनों को गुना करके लास्ट में लिखते हैं तो 10 गुना 10 बट्टा में कितना हो जाएगा 100, ये प्रतिशत। 100 से 100 कटा एक बार में, ये माइनस दस ये प्लस दस तो हो गया जीरो, बचा माइनस एक प्रतिशत। इसका मतलब कमी हो गया एक प्रतिशत का, यानी हानि है एक प्रतिशत का। उसके वेतन में कमी जो हुआ है टोटल वो एक प्रतिशत का कमी हुआ है। उसका वेतन पहले दस परसेंट घटा दिया गया और फिर उसका दस परसेंट वेतन बढ़ा दिया गया, यानी फिर भी उसके वेतन में एक परसेंट की कमी है। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आपके सामने प्रश्न है 240 का 35 प्रतिशत प्लस 280 का 55 प्रतिशत बराबर 714 का व्हाट, माने व्हाट मतलब कितना। आइए ये 240 है, 240 का 35 प्रतिशत मतलब होता है बट्टा में 100 प्लस फिर 280 का का मतलब होता है गुना 55 और प्रतिशत मतलब होता है बट्टा में 100 बराबर कहता है 714 का कितना, उसके जगह एक्स लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जीरो से जीरो काट दीजिए, इस जीरो से इस जीरो को काट दीजिए, पांच सते पैंतीस तो पांच दूना दस, और दो से काट सकते हैं बारह बार में तो ये बारह सते होता है चौरासी, प्लस सुनिएगा पांच से काटते हैं दो बार में, पांच से काटते हैं ग्यारह बार में, दो से काटते हैं चौदह बार में, चौदह ग्यारह गुना करिए, एक चार हटा के एक चार सटा के, सॉरी एक चार को सटा के, तो एक चार कितना हो जाएगा पांच, एक सौ चौवन आ गया, बराबर कितना है सात सौ चौदह गुना एक्स है। चौरासी और एक सौ चौवन को जोड़ देंगे, चार चार आठ और पंद्रह आठ तेईस, दो सौ अड़तीस, ये हुआ दो सौ अड़तीस इधर और उधर गुना में है सात सौ चौदह, बट्टा में ले आएंगे तो सात सौ चौदह इधर हो जाएगा, बराबर हो गया एक्स। चलिए अब देखिए इसको काटिएगा तो तीन बार में कट जाएगा, आठ तिरी चौबीस, तीन तिहाई नौ और दो ग्यारह, दो तिहाई छः, एक सात, यानी एक बट्टा तीन आ गया हमको किसका मान, एक्स का मान। एक बट्टा तीन कहाँ है, यहाँ है ऑप्शन ए में। चलिए अगला सवाल पर आ जाइएगा जरा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। सवाल कहता है, देखिए सवाल है, क्वेश्चन क्या कहता है कि एक व्यक्ति अपनी आधी पूंजी 10% वार्षिक ब्याज की दर से, एक तिहाई 9% और शेष 12% ब्याज की दर से निवेश करता है, उसे प्राप्त होने वाला औसत वार्षिक ब्याज क्या है, पूरे वर्ष में उसका औसत वार्षिक ब्याज क्या प्राप्त हुआ। तो पहले कहता है कि एक व्यक्ति अपनी आधी पूंजी को 10% पर, आधा पूंजी यानी एक बट्टा दो, दो पूंजी को 10% पर, तो एक साल में एक बट्टा दो का दस परसेंट ना ब्याज आएगा, प्लस एक तिहाई पूंजी को, एक तिहाई को 9% पर लगा देता है, तो 9% पर लगा दिया तो इतना लाभ हुआ उसको। अब चलिए प्लस कहता है शेष पूंजी, तो शेष पूंजी क्या होगा, अब बताइए शेष पूंजी 12% पर, तो एक बट्टा दो पूंजी पहले लगा दिया, प्लस एक बट्टा तीन पूंजी फिर लगा दिया, तो ये टोटल हो गया पांच बट्टा छह पूंजी। शेष पूंजी कितना बचा, शेष निकालना है तो नीचे से ऊपर घटाइए, ये शेष निकल के आ जाएगा आपको, रिमाइंडर निकल जाएगा। छह में से पांच घटाइए एक, एक बट्टा छह कहिए, यानी अब शेष एक बट्टा छह पूंजी को लगाया बारह परसेंट पर, तो एक बट्टा छह का बारह परसेंट उसको लाभ मिलेगा या ब्याज मिलेगा जो कहिए। अब उसे प्राप्त होने वाला औसत ब्याज यानी टोटल कितना ब्याज आएगा लगभग, ये देखिए, दो से कटा पांच बार में, तीन से कटा तीन बार में, छह से कटा दो बार में, ये हो गया पांच प्रतिशत प्लस ये आया तीन प्रतिशत प्लस ये आया दो प्रतिशत, सब जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ आ दो दस प्रतिशत, यानी लगभग यानी औसत उसको दस परसेंट ब्याज प्राप्त हो रहा है वार्षिक। ऑप्शन सी हो गया।
आगे बढ़िए जरा, अगला क्वेश्चन देखिए जरा। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि दो संख्याएं ग्यारह अनुपात आठ के अनुपात में है, यदि उनका मौसम पंद्रह है तो छोटी संख्या क्या है? ये दो संख्याएं जो है ना ग्यारह अनुपात आठ में है, उनका मौसा पंद्रह है। अच्छा, इनका मौसा कितना होगा? इनका मौसा एक होगा, क्योंकि ग्यारह और आठ का मौसा बनाइएगा तो ग्यारह और आठ में कोई संख्या कॉमन नहीं आता है, मौसा एक होगा, जबकि मौसा है पंद्रह, यानी अनुपात एक का मान हुआ पंद्रह। अब अनुपात एक का मान पंद्रह है, सवाल पूछता है छोटी संख्या, आठ से गुना कर लीजिए, एक का मान पंद्रह है, आठ का मान पंद्रह अठे बीसा से एक सौ बीस, यानी छोटी संख्या हो गया हमारा एक सौ बीस। अगर बड़ी संख्या कहता तो पंद्रह से ग्यारह को गुना कर देते एक सौ पैंसठ हो जाता। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों अगला सवाल आपका क्या कहता है? कहता है एक काम को करने में ए बी सी और डी की कार्य क्षमता का अनुपात तीन दो पांच चार है। किसी कार्य के लिए दिया गया पारिश्रमिक छप्पन सौ है, तो किसे सबसे कम राशि मिली और कितनी राशि मिली? दोस्तों ए बी सी डी के बीच में, ए बी सी डी के बीच में इनकी क्षमता जो है, देखिएगा इनकी क्षमता जो है ये है, क्या जानते हैं, तीन अनुपात दो अनुपात पांच अनुपात चार का क्षमता। क्षमता का मतलब है कि कोई अगर ये तीन काम करेगा तो ये दो काम करेगा, ये पांच काम करेगा और डी जो है लास्ट में चार काम कर सकता है बराबर समय में। ये इनकी क्षमता है। याद रहे रूल कहता है कि जो व्यक्ति ज्यादा काम करेगा वो ज्यादा हिस्सा लेगा, उसको पारिश्रमिक ज्यादा मिलना चाहिए, और जो कम काम करेगा उसको कम हिस्सा मिलना चाहिए, और होना भी ऐसा ही चाहिए। तो इसमें जितनी क्षमता जिसकी होगी वो हिस्सा भी उतना ही ज्यादा लेगा। तो इसमें सबसे कम हिस्सा आने वाला है किसका? बी का। बी का क्षमता कम है। अगर ए तीन काम करेगा तो ये दुइये काम करेगा, तो ये तीन रुपया लेगा, तो ये दुइये रुपया लेगा। सी पांच काम करेगा तो पांच रुपया लेगा। डी का क्षमता अगर चार काम करने का है तो चार रुपया लेगा। मतलब जिस रेशियो में बंदा काम करेगा उसी रेशियो में वो हिस्सा लेगा। यानी इस रेशियो में इसका क्षमता है तो इसका हिस्सा भी इसी रेशियो में होगा। टोटल है छप्पन सौ, तो यहां जोड़िए टोटल कितना, तीन दो पांच, पांच दस और चार चौदह। अनुपात में जोड़ते हैं तो टोटल हो जाता है चौदह। इसकी कुल हिस्सा कहिए या क्षमता कहिए दोस्तों, एक ही बात है, इनको आप हिस्सा में भी कह सकते हैं। अब चलिए, यानी जिस रेशियो में ये काम किया उस रेशियो में हिस्सा लेगा। अनुपात में टोटल हिस्सा चौदह, रियल में टोटल हिस्सा है छप्पन सौ। ये दोनों टोटल है इसलिए आपस में बराबर, तो अनुपात एक का मान कितना, चौदह चौके छप्पन, चार सौ। अब अनुपात एक का मान चार सौ है तो बी का मान निकालेंगे, दो का मान, एक का मान चार सौ, दो का मान चार दूना आठ सौ, यानी बी को सबसे कम और वो आठ सौ मिलेगा। बी को सबसे कम और वो आठ सौ मिलेगा। ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए, मुझे उम्मीद है कि बहुत आसानी से आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या कहता है।
अगला सवाल है भैया, प्रश्न कहता है यदि किसी वस्तु को पांच प्रतिशत हानि की अपेक्षा पांच प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो विक्रेता को बहत्तर रुपया अस्सी पैसा अधिक मिलते हैं, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करिए। एक व्यक्ति को ना पांच प्रतिशत लॉस के बदले पांच प्रतिशत प्रॉफिट पर बेचा जाता है, तब कहता है कि विक्रेता को बहत्तर रुपया अस्सी पैसा अधिक मिलते हैं, यानी कि ये विक्रय मूल्य का अंतर है, बहत्तर रुपया अस्सी पैसा विक्रय मूल्य का अंतर है। कैसे ये अधिक मिलता है, माने पहले से इतना ज्यादा मिलता है, मतलब पहले वाले विक्रय मूल्य से अब वाला विक्रय मूल्य इतना ज्यादा है, विक्रय मूल्य का अंतर दिया है। तो इसको देख लेना है कि लाभ मतलब प्रॉफिट और लॉस है, देखिए लॉस है और प्रॉफिट है तो जोड़ लीजिए, पांच और पांच कितना दस परसेंट, मतलब दो रंग है तो जोड़ देना है, एक रंग है तो घटा लेना है। अब इस दस परसेंट के बराबर लिख देना है बहत्तर रुपया अस्सी पैसा, सौ परसेंट का मान निकाल लीजिए कितना, तो सात सौ अट्ठाईस रुपया आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए कैसे करिएगा, बट्टा में दस आएगा, सौ से गुना करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा सात सौ अट्ठाईस। अगला सवाल देखिए, प्रश्न क्या कहता है, कहता है एक समकोण त्रिभुज की आधार तथा ऊंचाई की लंबाई आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर है, इसके समकोण शीर्ष से कर्ण पर डाले गए लंब की लंबाई क्या होगी। कहता है कि एक समकोण त्रिभुज है और इस समकोण त्रिभुज का ना कहता है कि आधार तथा ऊंचाई, आधार है आठ, ऊंचाई है छह सेंटीमीटर, ये समकोण वाले शीर्ष से कर्ण पर, यहां नब्बे डिग्री का कोण होगा, कर्ण पर डाले गए इस लंब की लंबाई जरा बता दीजिए कि कितना होगा। मान लीजिए दोस्तों ये ए बी सी है और ये डी, ये बी डी को निकालना है तो याद रहे अगर कोई भी समकोण त्रिभुज हो और समकोण त्रिभुज में गौर करना, इस रूल को याद रख लेना, ये ए बी सी है और ये समकोण वाली शीर्ष से अगर कर्ण पर कोई लंब खींचा गया है बी डी, तो बी डी सॉरी लंब खींचा गया है कर्ण पर, तो इस बी डी का लंबाई जो होगा दोनों छोटी भुजा का गुणनफल, मतलब ए बी ए बी गुना बी सी, सॉरी गुना करना है दोनों छोटी भुजा का गुणनफल ए बी गुना बी सी, ए बी गुना बी सी और भाग देना है बड़ी भुजा से ए सी से। यानी हमको क्या करना होगा, ये जो बी डी निकालना है इस बार बी डी जो हमको निकालना है, यानी हमको करना होता है लंब आधार का गुना कर्ण से भाग। तो देखिए ये छह है ये आठ है तो कर्ण हमारा दस हो जाएगा। अब छह और आठ को गुना कर दीजिए और कर्ण से भाग दे दीजिए, छह आठ अड़तालीस, अड़तालीस दस से भाग दीजिएगा, चार दशमलव आठ हो जाएगा, चार दशमलव आठ सेंटीमीटर ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या कहता है।
भैया अगला सवाल ये कहता है, दो पाइप ए और बी एक टंकी को क्रमशः 12 और 15 मिनट में भर सकते हैं, दोनों एक साथ खोला जाता है, लेकिन तीन मिनट के बाद ए को बंद कर दिया जाता है। टंकी भरने में नल बी को कितना समय लगेगा? ये नल बी को कितना समय लगेगा, यानी कि ये तीन मिनट के बाद ही अकेले बी काम करेगा, तो बी का समय पूछा है। दोस्तों ध्यान देना, ए और बी, ए जो है अकेले अगर काम करता है तो 12 घंटे में, 12 मिनट में, और बी अकेला काम करता है तो 15 मिनट में, 15 मिनट में। इन दोनों का एलसीएम बना लीजिए तो एलसीएम हो जाएगा 60, यानी समझ लीजिए कि ये 60 काम है। एलसीएम बना दिए तो ये 60 काम है, मतलब ए जो है ना 12 मिनट में करता था और बी 15 मिनट में, तो काम कितना है 60 काम। तो ए जो है प्रति मिनट बारह पच्चीस साठ, पांच काम करता है। कैसे जाने हम, ये 12 मिनट में यही 60 काम करता है। एलसीएम बनाने का मतलब होता है टोटल काम निकल जाना। 12 मिनट में 60 काम करता है तो बारह पच्चीस साठ प्रति मिनट पांच काम। और बी जो है, बी जो है ये 15 मिनट में 60 काम करता है, पंद्रह चौके साठ यानी चार काम। अब बताइए, सवाल कहता है पहले, लेकिन तीन मिनट, अच्छा कहता है दोनों को एक साथ खोला जाता है लेकिन तीन मिनट बाद एक को बंद कर दिया जाता है। अब बताइए कि दोनों अगर एक मिनट काम करे तो पांच या चार नौ काम कर देगा, नौ काम कर देगा, लेकिन तीन मिनट काम किया है साथ में तो नौ तिया सत्ताईस काम कर दिया, तो सत्ताईस इसमें से घटा दीजिएगा, काम बचा कितना, दस में से सात गया तीन और पांच में से दो गया तीन, तैतीस काम। तीन मिनट के बाद तैतीस काम ही बचता है। ये तैतीस काम अब कौन करेगा जानते हैं, तीन मिनट के बाद तो ए को बंद कर देना है, अब बी को ही करने में जो लगेगा ये तैतीस काम करना है बी को। बी को कितना देर लगेगा, तो बी, बी को कितना देर लगेगा, तो बी जो है चार काम करता है प्रति मिनट, तो चार काम से भाग दे दीजिए, कितना मिनट लगेगा, चार अठे बत्तीस और एक तैतीस, यानी आठ पूर्णांक एक बट्टा चार मिनट लगेगा। ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा, आठ पूर्णांक एक बट्टा चार मिनट लगेगा बी को, ए को छोड़ने के बाद तीन मिनट के बाद। ऐसे पूछता कि बी टोटल कितना देर काम किया, तो तीन मिनट ए के साथ और इतना देर इधर, तो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा चार मिनट बी टोटल काम किया, लेकिन जब ए छोड़ दिया तब से इतना ही समय लगा है। आइए सवाल को देखिए, सवाल आपके सामने है। बोला गया कि इतना और इतना का लघुत्तम समापवर्तक बताइए। तो पहले इसका गुणनखंड बनाइए। देखिए ये एक्स स्क्वायर है माइनस क्या है, फोर एक्स है प्लस थ्री है, बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। कैसे, तो एक्स स्क्वायर माइनस इसको आप थ्री पुराना है गुना करके, तो माइनस में थ्री एक्स ले लीजिए, माइनस एक एक्स ले लीजिए, तो हो गया ये माइनस माइनस, ये तीन एक चार एक्स, ये प्लस तीन। अब दोस्तों एक्स कॉमन हो गया तो एक्स माइनस थ्री हो गया, माइनस वन कॉमन तो एक्स माइनस यहाँ थ्री हो गया। अब ये एक्स माइनस वन हो जाएगा अलग अलग वाला, ये दो एक जैसा है तो एक्स माइनस थ्री, ये गुणनखंड इतना बना। इसका अगर बनाते हैं इसका कि x square minus five x plus six है, तो इन दोनों का गुणनफल सिक्स एक्स स्क्वायर हुआ, यानी इसको हम लिख सकते हैं x square minus three x minus two x, क्या कि तीन दो पाँच हो जाएगा माइनस में और ये प्लस सिक्स है। अब x common ले लेते हैं तो x minus three हो जाएगा, यहाँ आगे हम क्या कॉमन ले सकते हैं, दो कॉमन माइनस दो, तो ये हो जाएगा हमारा कितना x, और ये माइनस प्लस माइनस दो तिहाई छः। अब देखिए x minus two और ये हो गया x minus three, इधर के दो गुणनखंड x minus two x minus three, इधर हो गया x minus one x minus three. दोस्तों आपसे पूछा गया है एलसीएम, एलसीएम का रूल कहता है कि सबको लिखिए पर दोबारा किसी को नहीं लिखिए। एलसीएम में सभी गुणनखंड को लिखना है, दोबारा किसी को नहीं लिखना है, दोनों ग्रुप के सभी गुणनखंड। ये x minus one, x minus one उधर नहीं है इधर है लिख दिया, x minus two है तो x minus two लिख देते हैं, x minus three इधर भी है उधर भी है, एक ही बार लिखाएगा दोबारा नहीं लिखाएगा, ये हो गया। और इसी में अगर देखो x minus one x minus two x minus three आपका ऑप्शन डी में है। अगर एचसीएफ निकालना रहता तो काम इतना करते और लास्ट में क्या करते, एचसीएफ में उसी को लिखते हैं जो कॉमन होता है। एचसीएफ का मतलब ही होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो कॉमन क्या है, x minus one इधर है उधर है नहीं है, x minus three इधर है उधर है, है, x minus three दोनों तरफ है, इसलिए H C F x minus three हो गया। अगर एचसीएफ निकालना होता तो। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दोस्तों अगला क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है और बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखिए प्रश्न क्या कहता है कि यदि 16 सेंटीमीटर लंबी जीवा अपने वृत्त के केंद्र से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर है तो उस वृत्त की उस जीवा की लंबाई कितनी होगी जो केंद्र से 8 सेंटीमीटर की दूरी पर है। दोस्तों मान लीजिए कि कोई वृत्त है और इस वृत्त में इस वृत्त में 16 सेंटीमीटर लंबी एक जीवा अपने वृत्त के केंद्र से 15 सेंटीमीटर दूर है। 16 सेंटीमीटर लंबी जीवा है जो केंद्र से 15 सेंटीमीटर दूर है। अच्छा, इस जीवा की लंबाई कितनी है? 16 सेंटीमीटर। और कहता है उस वृत्त की उस जीवा की लंबाई क्या होगी जो उस केंद्र से 8 सेंटीमीटर दूर है। ये केंद्र से मात्र एगो 8 सेंटीमीटर दूर है, उस जीवा की लंबाई क्या होगी जरा बताइए।
इस जीवा की लंबाई क्या होगी जरा बताइए। ऐसा जब भी देता है ना, एक जीवा केंद्र से दूरी इसका दिया है कि पंद्रह, ई वाला जीवा का, दूसरा एक जीवा है जो आठ सेंटीमीटर दूर, उधर भी रह सकता था, कोई दिक्कत नहीं है, आठ सेंटीमीटर दूर है इस जीवा की लंबाई। तो नियम यह कहता है जीवा गुना केंद्र के दूरी, सुनो, जीवा गुना केंद्र के दूरी यानी सोलह गुना पंद्रह बराबर फिर जीवा गुना केंद्र की दूरी, जीवा गुना केंद्र की दूरी, जीवा गुना केंद्र के दूरी तो सोलह गुना पंद्रह, फिर जीवा गुना केंद्र का दूरी, ये जीवा का लंबाई पूछा है तो एक्स लिया और ये आठ, अब आठ से काटा, आठ दूना सोलह, पंद्रह दूना तीस, तीस सेंटीमीटर हो गया एक्स का मान। आपको याद रख लेना है कि जीवा गुना केंद्र के दूरी बराबर जीवा गुना केंद्र के दूरी, ठीक है। मुझे लगता है कि बहुत आसानी से आपको समझ में आया होगा। अगर ऐसे भी आप चाहते तो निकाल सकते थे, जैसे ये पूरा सोलह है तो केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब इसको दो भाग में बांट देता है, तो ये आठ हो गया, ये आठ हो गया, जैसे ही पंद्रह है ये आठ है तो ये सत्रह हो गया, कर्ण हो जाता है सत्रह, लंब डाले तो यहाँ समकोण हो गया सत्रह। अब बताइए यहाँ से ये सत्रह भी हो गया, केंद्र से परिधि को छूने वाली रेखा सत्रह, ये आठ है ये सत्रह है तो ये पंद्रह हो गया, इतना पंद्रह है तो इतना भी पंद्रह होगा, पंद्रह पंद्रह तीस हो गया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। वीडियो कैसा लगा है बताइएगा जरूर कमेंट में, और इस तरह के क्वेश्चन चूंकि अलग-अलग टॉपिक से आप लोगों का मांग था कि सर हमें प्रैक्टिस करवा दीजिए तो मिक्स क्वेश्चन का, तो उसका हम सीरीज लेकर आए थे। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.